डियर स्टूडेंट जी, रियल में जो जितना मुश्किल होते हैं ना, इनफैक्ट वो उतना ही आसान होते हैं। डिपेंड आप पर है, आप उनको किस नज़र से समझते हो, आप उनको किस नज़र से देखते हो, आप उनको किस तरह से एनालाइज करते हो, आप उनको किस तरह से सोचते हो। ठीक वैसा ही आज एक क्वेश्चन हम लिए हैं आपके सामने। एक नहीं दो क्वेश्चन है, सॉरी हम मिस्टेक कर गए, आपके सामने दो क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन थोड़ा यहाँ पे टफ है, मुश्किल है। ऐसे क्वेश्चन को तो आप कहेंगे हम सॉल्व कर लेंगे, बट बहुत सारा स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक करेंगे, हो सकता है आप भी यहाँ पे मिस्टेक करेंगे, ठीक है। ऑप्शन इस क्वेश्चन का चार ऑप्शन आपके सामने रहेंगे गिवन, हम बारी बारी से इंटीग्रल को सॉल्व करेंगे। ऐसे इंटीग्रल को स्टूडेंट ना देख कर ही भाग जाते हैं, I mean छोड़ छाड़ देते हैं, बट आपको नहीं करना। Integral of d x upon root x plus x है। अब ये क्वेश्चन किसके लिए है पहले हम ये बताते हैं। खास करके आप 12th mathematics के स्टूडेंट हो, I mean अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बने रहें वीडियो पे एंड तक, अच्छे से हम सीख लेते हैं बारी बारी से। चलिए तो सबसे पहले यहाँ पे वीवीआई है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई से लेट करेंगे भाई, इंटीग्रल ऑफ क्वेश्चन देख रहे हैं आपके सामने। तो ऐसे सब क्वेश्चन बहुत सारे स्टूडेंट जी सॉल्व नहीं कर पाए, इसीलिए हम बोल रहे हैं। हो सकता है आप भी ऐसे वाले इंटीग्रल को सॉल्व नहीं कर पाए, तो क्यों ना आइए हम सीख लेते हैं। और अगर सॉल्व कर भी लेते हैं तो भी बने रहे वीडियो पे एंड तक, ठीक है। देख लेंगे कैसे होंगे तो आपका रिवाइज हो जाएंगे, I mean revision हो जाएंगे। तो चलिए इसको बाद में सॉल्व करेंगे, पहले इसको करते हैं। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे रूट वाला है, लाइक हम बताए थे आपको कि एनसीईआरटी बुक में बताए थे, एक्सरसाइज 7.2 में बताए थे, 7.2 में कि ये सब्स्टिट्यूशन मेथड जो होते हैं, लाइक प्रतिस्थापन विधि, ठीक है, उसको हम यहाँ पे फॉलो करने वाले हैं। तो यहाँ पे रूट है तो आप, आप समझ गए इसको लेट करना है, because आप ऑलरेडी 7.2 सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। हाँ, 12th mathematics की बात करूँ एनसीईआरटी बुक की, तो यहाँ पे रूट एक्स को हम पुट करेंगे। चलिए भाई यहाँ पे हम पुट कर लिए, लाइक रूट एक्स को हम कुछ पुट कर लेते हैं, लाइक क्या पुट करो भाई, टी पुट कर लिया। लाइक आप alpha gamma beta you भी कुछ भी पुट कर सकते हैं भाई, अपने मन से लेट कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना होता है डियर स्टूडेंट जी, लेट करने के बाद बहुत सारे डिफरेंशिएट करना होता है, ये भी आप ऑलरेडी पहले से जानते हैं। तो आप क्या करेंगे, डी बाय डी एक्स लगाएंगे और यहाँ पे रूट एक्स देंगे, और ऐसे यहाँ पे d by d x, because इसको हम डिपेंड रिप्रेजेंट करते हैं डेरिवेटिव को, ठीक है। हमने क्या किया भाई, बोथ साइड I mean दोनों ओर लगा लिए डिफरेंशिएट। ओके, यहाँ तक आप ऑलरेडी जानते हैं, देखिए सब कुछ आप खुद जानते हैं, ठीक है। आप बस बने रहिए वीडियो पे अंत तक ताकि आपका रिवीजन हो जाए। अब रूट एक्स का डिफरेंशिएट आप नहीं जानते हैं भाई, ऑलरेडी जानते हैं कि वन बाई टू रूट हो जाता है और इसके अंदर में जो है वही हो जाता है। यहाँ पे x है तो x हो गया, कुल मिला के रूट एक्स है तो रूट एक्स हो गया इंटू, अब ये तो रूट का हुआ डेरिवेटिव, ठीक है, बट अब x का करेंगे ना, x के रिस्पेक्ट में तो वन हो गया तो वन हम छोड़ो हटाओ, इक्वल टू, अब इसका ये मिल गया d t by d x, जो कि आप ऑलरेडी जानते हैं डी स्टूडेंट जी, किसी को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं। अब देखिए हमको क्या चाहिए, हमको न्यू इंटीग्रल अब निकालना है ना, तो इंटीग्रल है तो इंटीग्रल यहाँ पे मिल जाएगा, डी एक्स इक्वल टू चाहिए हमको, because इसको हम पुट कर लिए हैं टी, ठीक है, टी। अब एक्स इक्वल टू निकालना होगा जो कि यहीं से हमको दे जाएगा।
Therefore x equal to यहाँ से निकाल लेंगे तो रूट को हम इस साइड कर लेते हैं, तो एक्स इक्वल टू क्या मिल गया, टी स्क्वायर मिल गया, ठीक है। इसको हम, इसकी हमें जरूरत पड़ेंगे, ठीक है, यहाँ पे पुट करने में। यहाँ पे तो सब कुछ निकलिए गया, रूट एक्स की वैल्यू टी, एक्स की वैल्यू यहाँ पे टी स्क्वायर, तो बचा डी एक्स, तो यहाँ से डी एक्स हमें क्रिएट करना है, यहाँ से डी एक्स, तो इस डी एक्स को यहाँ कर लेते हैं, बाकी सबको यहाँ कर लेते हैं। तो वन गुने डी एक्स, तो डी एक्स ही हुआ इक्वल टू ई सबको इधर भेज देते हैं तो टू और यहाँ पे root x into D T पहले से भैया, बट हमको क्या चाहिए, डी एक्स चाहिए, डी एक्स तो मिल गया, लेकिन रूट एक्स इक्वल टू कुछ हम निकाल के भी रखे हैं, देखिए स्टार्टिंग में ही पुट किए हैं, लाइक आप देख सकते हैं टी, तो यहाँ पे टी रख देते हैं, सभी टी में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, two into T root x की जगह पे इंटू डी टी, यहाँ पे डी एक्स। बहुत सारे हम integration प्ले लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, हम बहुत सारे सॉल्व करके रखे हैं, डेढ़ सौ लगभग इंटीग्रल हैं, उन्हीं से एग्जाम में सभी रहेंगे। आपका पेपर एग्जाम पेपर पे जो भी integration आएंगे ना डियर स्टूडेंट जी, उन्हीं से आएंगे। हाँ, आप बारी बारी से देख लीजिएगा, जो भी ना समझ आए हमें बताइएगा। तो ये सब करने के बाद अब हमको नया इंटीग्रल मिल जाता है, हम यहीं पे लिख लेते हैं नाउ न्यू इंटीग्रल क्या होगा भाई, I इक्वल टू, देखिए आप इनको भी देखते जाइए, इनको नहीं देखिएगा तो नहीं हो पाएगा। इंटीग्रल तो इंटीग्रल, अब डी एक्स की जगह पर हम निकाल के रखे हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पे टू टी डी टी, तो चलो भाई यहाँ पे लिख लेते हैं टू टी डी टी अपान में, अब देखिए रूट एक्स है तो इसकी जगह पर हम टी, तो यहाँ पे टी लिख देंगे, फिर प्लस है तो प्लस, बहुत ईजी है, एक बार आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब एक्स की जगह पे यहाँ पे निकाल कर रखे हैं टी स्क्वायर, तो टी स्क्वायर बहुत ईजी है, ठीक है, एक बार आप नोटबुक पे प्रैक्टिस कर लीजिएगा ना कॉपी में, तो अच्छी रहेंगे। अब देखिए यहाँ पे टी है अपर में, तो यहाँ भी टी यहाँ भी टी, हम कॉमन एक ले रहे हैं तो टू बाहर कर लेते हैं और टी का हमारा झंझट ही खत्म हो जाएगा। टू बाहर एक कर लिया, डी टी यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ से टी कॉमन ले लिए, टी ऐसे कॉमन ले लिए ऐसे, तो यहाँ पे वन बचा बिकॉज एक टी है तो बाहर आ गया, फिर प्लस टी स्क्वायर में एगो बाहर आ गया टी, लेकिन यहाँ भी टी है ऐसे, तो अब ये ये तो कैंसिल हो गया ना, टू हम बाहर ले लिए, ये ये कैंसिल हो गया, ठीक है, जो कि आप ऑलरेडी जानते हैं। फिर टू इंटीग्रल ऑफ यहाँ पे क्या बचा, d t upon one plus T बचा। अब इसका आप integration नहीं जानते हैं, आराम से जानते हैं भाई, ये टू है तो टू, इसका क्या होगा वन बाई वो वाला फार्मूला पे एक्स बाई, तो यहाँ पे हो जाएगा लॉग, अब यहाँ पे क्या एक्स के रूप में वन प्लस टी ऐसे प्लस कोई कांस्टेंट, ये हमारा फाइनल आंसर दे गया टू इंटू यहाँ पे लॉग, यहाँ पे वन प्लस टी की वैल्यू आप पुट कर दीजिए ना, जो कि हमारा गिवन क्वेश्चन है रूट एक्स, तो यहाँ पे पुट कर दूं रूट एक्स, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। Now look here dear student जी, हमारे पास सेकंड नंबर क्वेश्चन है I इक्वल टू, हम यहाँ पे लेट करेंगे। अब देखिए पहले एक्स का integration करेंगे, देन लिमिट वाला पुट करेंगे, ठीक है, देन लिमिट को देखेंगे, पहले एक्स का integration करेंगे ये वाला फार्मूला पे, X to the power n d x पे तो क्या होता है, x to the power n plus one upon में एन प्लस वन हो जाता है भाई। तो यहाँ पे एन की जगह हमारा वन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन प्लस वन, तो मतलब x to the power one plus one अब बटे वन प्लस वन। ओके, अब लिमिट क्या है, लोअर लिमिट माइनस वन है, अपर लिमिट टू है, बस हो गया हमारा। आप इसको ऐसे भी कर लीजिए। अब I equal to ये क्या दे गया, एक्स स्क्वायर हो जाएगा because one plus one two upon में टू, इसको minus one upper limit plus two, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे देखते जाइएगा। अब ये टू अपर लिमिट यहाँ पे फिल करेंगे तो भैया हमारा हो जाएगा टू स्क्वायर, टू स्क्वायर बटे टू, अब माइनस यहाँ पे हो जाएगा ये वाला, यहाँ पे माइनस वन फिल करेंगे तो ऐसे हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर बटे टू, बस हो गया कहानी खत्म। तो ये क्या मिल गया, फोर मिल गया बटे टू माइनस इसका माइनस वन का whole square mean one a by two, बस हमारा हो गया। ये मिल गया हमारा कितना टू, ये मिल गया पर में थ्री, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया थ्री बाई टू। अब आप डिस्क्रिप्शन जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट का हम लिंक दिए हैं, बारी बारी से सभी देख लीजिए, वही सब आपके एग्जाम में रहेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट सब है, वही सब आपके एग्जाम पेपर पे आएंगे। आपके एग्जाम पेपर में जो भी इंटीग्रेशन क्वेश्चन आएंगे उन्हीं प्लेलिस्ट से रहेंगे।